परिवार का महत्व, बाप मरा तो परिवार खत्म, मा मरी तो सहारा खत्म, बीवी मरी तो भरोसा खत्म, बाप से अच्छा, हमें कोई बाजार नहीं घुमा सकता, मा से बढ़कर हमें कोई प्यार नहीं कर सकता, भाई से बढ़कर हमें कोई सहारा नहीं दे सकता, और बीवी से बढ़कर हम पर कोई भरोसा नहीं कर सकता नमबर दो सूर्य और बाब की गर्णी को सहन करना सीखो क्योंकि ये दोनों जब दूपते हैं तक चारों और अंधेरा चा जाता है नमबर तीन मौत जिन्दगी से कितनी बहतर है जिन्दा थे तो किसी ने पास बिठाया नहीं अब खुद मेरे चारों और बैठे जा रहे हैं पहले कभी किसी ने मेरा हाल न पूछा अब सभी आसो बहाए जा रहे हैं एक रुमाल भी भेंट नहीं किया जब हम जिन्दा थे अब शौने और कपड़े ओढ़ाये जा रहे हैं सकतों पता है कि शौने और कपड़े इसके काम के नहीं हैं मगर फिर भी बेचारे दुनियादारी निभाये जा रहे हैं कभी किसी ने एक वक्त का खाना तक नहीं खिलाया अब देशी घी मेरे मुझ में डाले जा रहे हैं जिन्दगी में एक कदम भी साथ न चल सता कोई अब फूनों से सजा कर कंधे पर उठाये जा रहे हैं आज पता चला कि मौत जिन्दगी से कितनी बहतर है नमबर चार श्री कृष्णा ने कहा है जैसे जैसे कल्यूग आएगा इंसान मतलबी होता जाएगा जरूरत के समय आपके पैर पकड़ेगा और जरूरत नहीं रहेगी तो पहचानेगा भी नहीं नमबर पांच समय का कैसा मोड है रात दिन की दौड है खुश रहने का समय नहीं बस खुश दिखने की होड है कोई साथ देने वाला नहीं मिलेगा नमबर साथ चार गुलब गुम धन के साथ पवित्रता होनी चाहिए दान के साथ विलय होना चाहिए वीर्दा के साथ दया होनी चाहिए अधिकार के साथ सेवा भाव होना चाहिए नमबर आठ चार से चार भाग जाते हैं देव गुरु के दर्शन से दरिद्रता भाग जाती है, भगवान की वानी से पाप भाग जाता है, जाकते रहने से चोर भाग जाता है, मौन रहने से प्रोथ भाग जाता है नमबर नौ, चार से विवाद मत करो, नमबर एक, कभी मूर्ख से विवाद मत करना, नमबर दो, कभी पागल से विवाद मत करना, नमबर तीन, कभी गुरु से और माता पिता से विवाद मत करना, नमबर दस चार चीजों में कभी शर्म नहीं करना चाहिए नमबर एक पुराने कप्रों में कभी शर्म नहीं करना चाहिए नमबर दो गरीब साथियों में कभी शर्म नहीं करना चाहिए नमबर तीन बूदे माता पिता में कभी शर्म नहीं करना चाहिए नमबर चार, साधे रहनसान में कभी शर्म नहीं करना चाहिए नमबर ग्यारह, आज के लोग नमबर एक, तु अपनी खुबिया धून, कमिया निकालने के लिए लोग है नमबर दो, पगर रखना है कदम, तो आगे रख पीछे खीचने के लिए लोग है नमबर तीन, सपने देखने ही है, तो उचे देख, निचा दिखाने के लिए लोग है नमबर चार, अपने अंदर जुनूर की चिंदारी भड़का, जलने के लिए लोग है नमबर पांच, अगर बनानी है, तो यादे बना, बाते बनाने के लिए लोग है नमबर छे प्यार करना है तो खुद से कर दुश्मनी करने के लिए लोग है नमबर बारह खुबी और खामी दोनों ही होती है हर इंसान में जो तराश्ता है उसे खुबी नजर आती है और जो तलाश्ता है उसे खामी नजर आती है नमबर तेरह बादशा तो वक्त होता है इंसान तो यूँ ही गुरूर करता है पच्चतावा अतीप नहीं बदल सकता और चिंता भविश्य नहीं सुधार सकती इसलिए वर्तमान का आनंग लेना ही जीवन का सच्चा सुख है नमबर चौदह दुनिया में किसी को भी बेकार मत समझना क्यूंकि जो पेड़ फल नहीं देता वो छाया अवश्य देता है नमबर पंदरह इंसान वो ही है जिसे दूसरों का दर्द महसूस हो वरना अपना दर्द तो जानवर को भी महसूस होता है नमबर सोना प्रति दिन खुद को एक पसेंट बहतर बनाने के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाग नमबर सत्रह मनुष्य को हमेशा यहां नहीं सोचना चाहिए कि वो अपने जीवन में कितना खुश है बल्कि यहां सोचना चाहिए कि उस मनुष्य की वज़ह से दूसरे कितने खुश है नमबर अठारह लंबा धागा और लंबी जुबान केवल समस्या ही पैदा करती है आपके साथ बैठे सके और इतने बड़े बनिये कि जब आप खड़े हो तो कोई बैठा न रहे नमबर बीस गलत व्यक्ति कितना भी मीठा बोले एक दिन आपके लिए बीमारी बन जाएगा अच्छा व्यक्ति कितना भी करवा लगे एक दिन आउशधी बन कर काम आएगा कुछ लोग विडियो को इगनोर कर देते हैं और अपने जीवन से जुड़ी बहतरीन जानकारिया छोड़ देते हैं आपसे मेरी प्रार्थना है नेरा मनोबल बढ़ाने के लिए चैनल को लाइक शेर जरूर करें अगर चैनल पे नए हो तो हमारे इनको सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवार